नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel Nishchay academy पर। आज के इस वीडियो में 13 अक्टूबर का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS बन सकता है उसको हम डिस्कस करेंगे, तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के ऑफलाइन बैचेस हमारे द्वारा स्टार्ट कर दी गई है। अगर इसको भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे शुरू में यहाँ पर आपको बता देते हैं कि आज का हमारा सेशन किस प्रकार रहेगा। तो सबसे पहले आज का मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS डिस्कस करेंगे, उसके साथ साथ उस क्वेश्चन से जितना भी महत्वपूर्ण करंट, CURRENT AFFAIRS और स्टैटिक जीके बन सकता है उसको भी हम देखेंगे। उसके बाद एमपी एग्जाम से रिलेटेड नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का CURRENT AFFAIRS देखेंगे और उसके बाद कल का जो हमने CURRENT AFFAIRS देखा था उसका एक बार क्विक रिवीजन करेंगे। तो इस प्रकार जो है हमारा आज का CURRENT AFFAIRS का सेशन रहने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज का जो CURRENT AFFAIRS है मध्य प्रदेश का उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि बाईसवीं एशियन आर्चरी चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य आर्चरी अकादमी की खिलाड़ी मुस्कान किरार का चयन भारतीय कंपाउंड टीम में हुआ है। तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि यह जो चैंपियनशिप है आपकी कहाँ पर आयोजित होगी, यानी कि जो एशियन है तीरंदाजी चैंपियनशिप है इसमें जो मध्य प्रदेश तीरंदाजी अकादमी की खिलाड़ी है मुस्कान किरार उसका जो है चयन हुआ है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि यह जो चैंपियनशिप हमारी आयोजित होगी किस देश में आयोजित होगी। चार ऑप्शन है बांग्लादेश, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड। तो राइट आंसर आपका इसका बनता है यह जो है आपकी बांग्लादेश में आयोजित होगी। तो ऑप्शन ए जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका में आगामी 19 से 26 नवंबर तक आयोजित होने वाली बाईसवीं एशियन तीरंदाजी चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकादमी की खिलाड़ी मुस्कान किरार का जो चयन है आपका इस टीम में हुआ है। बात करें यहाँ पर मुस्कान किरार की कि यह जो है किस जिले से अपना संबंध रखती है, तो जबलपुर से ये आपकी संबंधित है। इन्हें वर्ष 2018 में राज्य शासन के द्वारा एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 2019 में इन्हें जो है विक्रम पुरस्कार से सम्मानित किया गया। साथ ही जो एशियन गेम्स 2018 में आपके आयोजित हुए थे उनमें इनको जो है रजत पदक यहाँ पर आपका मिला था। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इससे जुड़े हुए यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो देखिए हमने अभी बात की कि यह जो चैंपियनशिप हमारी आयोजित होगी कहाँ पर आयोजित होगी, तो बांग्लादेश में आयोजित होगी। तो बांग्लादेश से जुड़ी सबसे पहले यहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी आप देख लीजिए। अगर आपसे पूछा जाए कि बांग्लादेश की वर्तमान में राजधानी क्या है, तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका है। यहाँ पर मुद्रा यानी कि करेंसी क्या चलती है, तो टका जो है आपकी यहाँ पर मुद्रा चलती है। और वर्तमान में बांग्लादेश के प्रधानमंत्री कौन है, तो शेख हसीना जो है वर्तमान में बांग्लादेश के आपके प्रधानमंत्री है। और बांग्लादेश को जो है आप यहाँ पर मैप में देख सकते हैं, यह जो है आपका बांग्लादेश है। इसकी जो सीमाएं हैं भारत के किस राज्यों के साथ लगती है, तो पश्चिम बंगाल के साथ इसकी सीमा लगती है, असम के साथ लगती है, मेघालय के साथ आपकी लगती है, त्रिपुरा के साथ और मिजोरम के साथ जो है अपनी सीमा यह साझा करता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य के साथ बांग्लादेश की सीमा नहीं लगती है। तो इस प्रकार का अगर क्वेश्चन आता है तो देखिए उत्तर उत्तर पूर्व में तो आपका यहाँ पर जो है पूर्वोत्तर राज्य में तो आपका अरुणाचल प्रदेश हो गया, जिसकी सीमा जो है आपके बांग्लादेश के साथ नहीं लगती है। तो इस प्रकार से भी कई बार एग्जामिनर जो है आपका क्वेश्चन पूछ सकता है। वहीं देखिए भारत और जो बांग्लादेश है इसके बीच में एक सैन्य अभ्यास होता है जिसका नाम है संप्रीति। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि संप्रीति जो सैन्य अभ्यास है भारत और किन देशों के बीच में होता है, तो भारत और बांग्लादेश के बीच में आपका होता है। वहीं देखिए दो एक्सप्रेस आपकी चलती है, पहली है यहाँ पर मैत्री एक्सप्रेस एक्सप्रेस और दूसरी है बंधन एक्सप्रेस। दोनों दोनों की दोनों आपकी भारत और बांग्लादेश के बीच चलती है और किन किन स्थानों के बीच चलती है, तो मैत्री एक्सप्रेस की बात करें तो कोलकाता कोलकाता और ढाका के बीच जो है आपकी चलती है, कोलकाता और ढाका के बीच चलती है। वही बंधन एक्सप्रेस की बात करें तो कोलकाता और खुलना जो कि आपकी एक जगह है बांग्लादेश में, इन दोनों के बीच चलती है। तो यह थी बांग्लादेश से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस शहर के मेडिकल कॉलेज के सुपर स्पेशलिटी के न्यूरो सर्जरी विभाग में मध्य प्रदेश की पहली ब्रेन बाईपास सर्जरी की गई है? तो देखिए ये मध्य प्रदेश में पहली बार हुआ है कि किसी की ब्रेन की बाईपास सर्जरी आपकी हुई है और ये इस प्रकार का जो आपका कारनामा किया है आ, किन आ, किस आ, किस आ, किस जिले के या किस शहर के मेडिकल कॉलेज के जो सुपर स्पेशलिटी के न्यूरो सर्जरी विभाग है उसके द्वारा किया गया है। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है जबलपुर के जो आपके न्यूरो सर्जरी विभाग है उसके द्वारा इस प्रकार की पहले ब्रेन ब्रेन बाईपास सर्जरी जो है आपके यहाँ पर की गई है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी, तो आपको अच्छे से यहाँ पर समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। जबलपुर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज के सुपर स्पेशलिटी के न्यूरो सर्जरी विभाग में प्रदेश की पहली ब्रेन बाईपास सर्जरी जो है आपकी की गई है। तो यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि मध्य प्रदेश के किस मेडिकल कॉलेज के सुपर स्पेशल स्पेशलिटी के न्यूरो सर्जरी विभाग ने प्रदेश की पहली ब्रेन ब्रेन बाईपास सर्जरी की है। तो राइट आंसर बनेगा जबलपुर का जो मेडिकल कॉलेज है जिसका नाम है नेताजी सुभाष चंद्र बोस, वहाँ का जो न्यूरो सर्जिकल विभाग है उसके द्वारा इस प्रकार का जो है कार्य आपका किया गया। यहाँ पर देखिए एक महिला थी, उसकी जो है यहाँ पर ब्रेन ब्रेन बाईपास सर्जरी आपकी की गई है। महिला के पैर से खून की नस को निकालकर गर्दन की बड़ी खून की नस में आपका जोड़ा गया, यानी कि ऐसी न जो आपकी पैरों में जो नस थी उसको जो है सर्जरी के माध्यम से पैरों से निकालकर उसके गर्दन में जो है आपका जोड़ दिया गया और ब्रेन के खून की नस से जोड़कर ब्लड संचार का नया रास्ता आपका बनाया गया। तो इस प्रकार का जो हुआ है प्रदेश में पहली बार हुआ है, इसलिए यह क्वेश्चन हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनता है। कहाँ पर हुआ है, किस शहर के मेडिकल कॉलेज वालों ने यह किया है, यह दोनों के दोनों हमारे लिए इम्पोर्टेंट बनता है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट जो कि कहीं ना कहीं एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। तो यहाँ पर हमने अभी जो है मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य की बात की है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो न्यूरो सर्जिकल विभाग का जो अभी इन्होंने कार्य किया कहीं ना कहीं जो है आपका स्वास्थ्य से संबंधित है। तो मध्य प्रदेश में स्वास्थ्य से जुड़ा कुछ है एक से प्रमुख फैक्ट आपको यहाँ पर बता देते हैं जो कि एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। तो पहला क्वेश्चन बनेगा कि मध्य प्रदेश के वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री कौन है, तो डॉक्टर प्रभुराम चौधरी वर्तमान में मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री है। अगला क्वेश्चन बनेगा मध्य प्रदेश में शिशु मृत्यु दर कितनी है, तो प्रति 1000 शिशुओं पर सैंतालीस जो है आपकी यहाँ पर मृत्यु दर है, यानी कि अगर 1000 बच्चे या शिशु जो है जन्म लेते हैं तो उनमें से सैंतालीस की जो है आपकी यहाँ पर मृत्यु हो जाती है। वहीं मध्य प्रदेश की मातृ मृत्यु दर की बात करें तो प्रति 1000 पर एक सौ तिहत्तर है। वहीं यहाँ पर देखिए मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कुछ स्वास्थ्य से संबंधित योजनाएं यहाँ पर चलाई गई थी, तो वह आपको बता देते हैं और कब चलाई गई थी डेट भी आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि मुख्यमंत्री बाल हृदय उपचार योजना आपकी कब चलाई गई, तो 14 जुलाई 2011 को जो है आपकी चलाई गई थी। और किससे संबंधित है, तो यह जो है इस नाम से ही आप समझ सकते हैं बाल हृदय, यानी कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको हृदय से संबंधित कुछ बीमारियां होती है उसको ठीक करने के लिए या उसका निःशुल्क इलाज करवाने के लिए इस प्रकार की योजना मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई थी। अगला है जननी शिशु सुरक्षा कार्यक्रम मध्य प्रदेश में 1 जुलाई 2011 को आपका चलाया गया। वहीं निःशुल्क डायलिसिस योजना जो है आपके मध्य प्रदेश में 2016 से शुरू होती है। वहीं जो ममता अभियान है मध्य प्रदेश में 26 जून 2014 को शुरू होता है। वहीं सघन इंद्रधनुष टीकाकरण अभियान मध्य प्रदेश में 2015 को शुरू होता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना मध्य प्रदेश में 22 जनवरी 2015 को शुरू होती है। मध्य प्रदेश के साथ साथ पूरे भारत में भी इसी दिन आपकी शुरू होती है। वहीं लाडली लक्ष्मी योजना जिसके लिए मध्य प्रदेश आपका जाना जाता है, इसकी शुरुआत जो है वर्ष 2007 में आपकी होती है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है 12 अक्टूबर को राजमाता विजयराजे सिंधिया की जयंती मनाई गई। तो क्वेश्चन है कि इनका जन्म कब और कहां पर हुआ था। चार ऑप्शन है 1919 सागर में, 1919 भोपाल में, 1919 ग्वालियर या 1919 इंदौर में। तो राइट आंसर बनता है इनका जो जन्म है 12 अक्टूबर 1919 को सागर में हुआ था। तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़ी जानकारी। तो राजमाता विजयराजे सिंधिया का जो जन्म है 12 अक्टूबर 1919 को सागर में हुआ था और इनका विवाह जो है 21 फरवरी 1941 को ग्वालियर के महाराजा जीवाजी राव सिंधिया के साथ हुआ था। इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो 25 जनवरी 2001 को जो है राजमाता विजयराजे सिंधिया का आपका निधन हुआ था या मृत्यु हुई थी। साथ ही वर्ष 2020 में 12 अक्टूबर को इनकी जयंती के अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा सौ रुपये का सिक्का भी जो है जारी किया गया था। तो इनका जो जन्म शताब्दी समा, समारोह था उसके अवसर पर 12 अक्टूबर 2020 को सौ रुपये का सिक्का भी आपका जारी हुआ है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। चलिए इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट यहाँ पर आपको बता देते हैं। यहाँ पर बात आई है सिंधिया वंश की, तो सिंधिया वंश से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट देख लीजिए जो कि कहीं ना कहीं आपको याद रखने होंगे। तो बात करें कि जो जो सिंधिया वंश है इसकी स्थापना किसने की थी? तो राणोजी सिंधिया के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और यह जो राणोजी सिंधिया थे इनको इनको जो है पेशवा ने मालवा का एक भाग 1771 में इनको जो है आपका सॉरी 1731 में इनको प्रदान किया था। उसके बाद इनके जो उत्तराधिकारी आए थे महादेजी सिंधिया, उन्होंने सत्रह में उज्जैन को जो है अपनी राजधानी बनाया था। वहीं दौलतराव सिंधिया ने सत्रह सौ चौरानवे में ग्वालियर को अपनी राजधानी बनाया था। तो सिंधिया की पहले राजधानी आपकी उज्जैन हुआ करती थी, लेकिन दौलतराव सिंधिया के द्वारा सत्रह सौ चौरानवे में सिंधिया वंश की राजधानी आपकी ग्वालियर बनाया गया। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपका आ सकता है। वहीं अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई थी तब ग्वालियर में सिंधिया वंश के शासक कौन थे? तो जयाजी राव सिंधिया थे और इन्होंने ब्रिटिश सरकार की मदद भी की थी। साथ ही 1948 में जब इस वंश के प्रमुख जीवाजी राव सिंधिया हुआ करते थे तो ग्वालियर राज्य को उस समय भारतीय संघ में आपका सम्मिलित कराया गया। तो यह सिंधिया वंश से जुड़ा कुछ ऐसे प्रमुख फैक्ट है जो कि वन लाइनर फैक्ट आपके बनते हैं और इनसे संबंधित क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में आपका बन सकता है एमपी हिस्ट्री से रिलेटेड। तो यह था हमारा आज का मध्य प्रदेश का CURRENT AFFAIRS. चलिए नेशनल और इंटरनेशनल लेवल का यहाँ पर CURRENT AFFAIRS हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर बनता है कि भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि इंडियन स्पेस एसोसिएशन का शुभारंभ किसने किया? चार ऑप्शन आपके यहाँ पर है, नरेंद्र मोदी, रामनाथ कोविंद, वेंकैया नायडू या निर्मला सीतारमण। तो राइट आंसर आपका बनता है नरेंद्र मोदी जी के द्वारा भारतीय अंतरिक्ष संघ यानी कि इंडियन स्पेस एसोसिएशन का शुभारंभ किया गया। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भारतीय अंतरिक्ष संघ का जो है आपका शुभारंभ किया है। यह जो आपका अंतरिक्ष संघ है एक निजी उद्योग निकाय है जो देश में अंतरिक्ष और उपग्रह कंपनियों के लिए एक प्रमुख उद्योग निकाय के रूप में आपका कार्य करेगा।
इसका प्रतिनिधित्व अंतरिक्ष और उपग्रह प्रौद्योगिकियों में उन्नत क्षमताओं वाले घरेलू और वैश्विक निगमों द्वारा जो है आपका किया जाएगा। तो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट बनता है कि इंडियन स्पेस एसोसिएशन जो है उद्घाटन या शुभारंभ किसने किया, तो नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो है आपका किया गया। और यह क्या है, तो एक निजी उद्योग निकाय है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। चलिए यहाँ पर बात आई है अंतरिक्ष की, तो अंतरिक्ष से जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारी यहाँ पर आपको बता देते हैं। यहाँ पर बात आई है अंतरिक्ष की, तो अंतरिक्ष से जुड़े कुछ प्रमुख फैक्ट यहाँ पर आपको बता देते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था, तो उसका नाम है यूरी गागरिन। यूरी गागरिन अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे। अगला क्वेश्चन बनेगा कि अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन थी, तो वेलेंटीना तेरेशकोवा जो है अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम महिला थी। अगला क्वेश्चन बनेगा कि अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम भारतीय कौन है, तो वह है आपके राकेश शर्मा। और अगला क्वेश्चन और बनेगा कि अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन है, तो कल्पना चावला। तो ये चारों के चारों फैक्ट आपको बता दिए हैं, यानी कि अंतरिक्ष में जाने वाला प्रथम व्यक्ति, प्रथम महिला, प्रथम भारतीय व्यक्ति और प्रथम भारतीय महिला। तो यह जो थे मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, जो कि कहीं ना कहीं एग्जाम में आपकी हेल्प करेंगे। चलिए यहाँ पर हमने बात कर ली है अंतरिक्ष की, तो हमारे भारत में भी अंतरिक्ष से संबंधित कार्यों के लिए जो है एक संस्था है या जिसे हम ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, वह हमारा यहाँ पर है। तो यह जो है इसका नाम है इसरो, जो कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका फुल फॉर्म बनता है। इसके मुख्यालय की बात करें तो कर्नाटक के बेंगलुरु में जो है इसका मुख्यालय है। स्थापना की बात करें तो 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना होती है और वर्तमान में इसके प्रमुख कौन है, तो के सिवान जो है वर्तमान में इसके प्रमुख है। तो यहाँ से भी संबंधित क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल सकता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि 11 अक्टूबर 2021 को लोकनायक जय जयप्रकाश नारायण की कौन सी जयंती मनाई गई। चार ऑप्शन है, 119वीं, 120वीं, 122वीं या 124वीं। तो आपका जो राइट आंसर बनता है वह इसका राइट आंसर बनता है 119वीं, यानी कि 11 अक्टूबर 2021 को लोकनायक जयप्रकाश नारायण की 119वीं जयंती मनाई गई। तो चलिए देख लेते हैं इनसे भी जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारियाँ। तो देखिए इनके बात करें कि इनका जो जन्म है आपका कहाँ पर हुआ था, तो 11 अक्टूबर 1902 में जो है इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? पटना बिहार में जो है इनका जन्म हुआ था। जयप्रकाश नारायण भारतीय स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी और राजनेता थे। इन्हें लोकनायक के नाम से भी आपका जाना जाता है। तो कई बार यहाँ से क्वेश्चन आया है कि लोकनायक के नाम से किसे जाना जाता है, तो इस प्रकार का अगर क्वेश्चन आता है तो जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के नाम से जाना जाता है। इनको भारत रत्न कब मिला, तो 1999 में, 1999 में इनको भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार है नागरिक सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया। इनको मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था 1965 में।
साथ ही जो बिहार में स्थित पटना है और पटना में स्थित जो हवाई अड्डा है उसका नाम भी जो है इन्हीं के नाम पर रखा गया। यानी कि जो पटना का हवाई अड्डा है उसको जयप्रकाश नारायण हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता है। वहीं दिल्ली सरकार का जो सबसे बड़ा अस्पताल है उस अस्पताल को भी लोकनायक जयप्रकाश अस्पताल के नाम से जाना जाता है या उस अस्पताल का नाम भी इन्हीं के नाम पर रखा है। साथ ही इन्होंने एक प्रसिद्ध नारा दिया था, वह था सिंहासन खाली करो जनता आती है, सिंहासन खाली करो जनता आती है, यह जो है इनके द्वारा दिया गया नारा था। तो कई बार एग्जाम में नारों से संबंधित भी क्वेश्चन आ जाता है कि यह जो नारा है किसने दिया था। इनकी मृत्यु की बात करें तो 8 अक्टूबर 1979 को पटना बिहार में ही जो है इनकी मृत्यु हुई थी। तो यह थी इनसे जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारी। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की रहने वाली बीस वर्षीय बीस वर्षीय अदिति माहेश्वरी हाल ही में एक दिन के लिए भारत के ब्रिटिश उच्चायुक्त बनी है? चार ऑप्शन है बिहार, पंजाब, राजस्थान या तमिलनाडु। तो राइट आंसर बनता है आपका राजस्थान। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारी। तो राजस्थान की 20 वर्षीय अदिति माहेश्वरी हाल ही में एक दिन के लिए भारत की भारत की ब्रिटिश उच्चायुक्त आपकी बनी है। उन्हें यह सम्मान अगली पीढ़ी की महिलाओं को नेता और गाइड के तौर पर सशक्त करने के लक्ष्य के साथ आयोजित प्रतियोगिता जीतने पर दिया गया। यानी कि देखिए इससे संबंधित 2017 में एक प्रतियोगिता आयोजित हुई थी और उसमें बताया गया था कि अगर कोई इसका विनर बनता है, विजेता बनता है, तो उसको एक दिन के लिए भारत के ब्रिटिश उच्चायुक्त जो है आपका बनाया जाएगा। तो उन्होंने यह जो है यह प्रतियोगिता आपकी जीती थी और इनको जो है अब एक दिन के लिए भारत में ब्रिटिश के उच्चायुक्त आपका बनाया गया है। तो यहाँ से भी संबंधित क्वेश्चन आपका आ सकता है, इनका नाम आपसे पूछ सकते हैं, साथ ही इनका जो संबंध है किस राज्य से है वह आपसे पूछा जा सकता है। चलिए यहाँ पर बात आई है राजस्थान की, तो सबसे पहले राजस्थान को आप मैप में देख लीजिए। रेड कलर वाला जो है यह आपका राजस्थान है। इसकी सीमाएं किन किन राज्यों को छूती है, तो इसकी सीमा जो है पंजाब, दिल्ली, मध्य प्रदेश और इस साइड गुजरात से जो है इसकी सीमा लगती है, या इन राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। राजस्थान की बात करें कि इसकी जो है राजधानी क्या है, तो राजस्थान की राजधानी आपकी जयपुर है। वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है, तो अशोक गहलोत इसके मुख्यमंत्री है। राज्यपाल की बात करें तो कलराज मिश्र वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल है। और सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर आपसे पूछा जाए कौन सा है, तो वह आपका राजस्थान है। वहीं सत्ता में दिव्यांगों को भागीदारी देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, तो वह भी राजस्थान है। साथ ही राज्य स्तर पर पूर्ण जीनोम सीक्वेंसिंग की सुविधा उपलब्ध कराने वाला पहला राज्य है, तो वह भी राजस्थान है। तो यह प्रमुख फैक्ट राजस्थान से जुड़े हुए आपको यहाँ पर बता दिए है। साथ ही अगर आपसे पूछा जाए कि सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान आपके कहाँ पर स्थित है, तो यह भी जो है आपके राजस्थान में स्थित है। साथ ही देखिए।
राजस्थान में एक खारे पानी की झील भी जो है आपकी स्थित है, तो उस झील का नाम क्या है वह जो है आप हमें कमेंट करके बताइएगा। यानी कि राजस्थान में खारे पानी की सबसे बड़ी झील आपकी स्थित है, उस झील का नाम जो है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए इसी के साथ हमारा जो आज का मध्य प्रदेश का current affairs, national international level का CURRENT AFFAIRS कंप्लीट होता है। कल के CURRENT AFFAIRS का यहाँ पर एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में एक जिला एक उत्पाद के तहत 10 से 17 अक्टूबर तक कोदो कुटकी तिहार कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है? राइट आंसर बनता है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर स्थित है? मंडला में स्थित है। इसका जो इसका जो क्षेत्रफल है कितना है? 940 वर्ग किलोमीटर है। 1933 में अभ्यारण्य बनाते हैं, 1955 में इसको राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा देते हैं और 1974 में इसको प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया जाता है। पार्क इंटरप्रिटेशन योजना आपकी कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में लागू है। देश का पहला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसका स्वयं का शुभंकर है, शुभंकर है भूर सिंह द बारासिंगा, और इसको किसने तैयार किया? तो रोहन चक्रवर्ती के द्वारा इसको तैयार किया गया। साथ ही बंजर घाटी, हालो घाटी आपके कहाँ पर स्थित है? कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस जिले के पर्यावरण वैज्ञानिक डॉक्टर योगेंद्र कुमार सक्सेना ने देश का पहला single use plastic free sanitary napkin तैयार किया है? तो इनका जो संबंध है भोपाल से है। तो ऑप्शन है जो है हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के जेपी अस्पताल में प्रदेश का पहला सेंसरी गार्डन आपका बनाया जाएगा। तो क्वेश्चन है कि जेपी अस्पताल आपका कहाँ पर स्थित है? तो यह जो है आपका भोपाल में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर विश्व प्रसिद्ध मैसूर दशहरा उत्सव का आपका उद्घाटन किया गया? तो यह जो उद्घाटन है कर्नाटक में किया गया। मैसूर एक जगह है, कहाँ पर स्थित है? आपके कर्नाटक में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, डीआरडीओ के अध्यक्ष का नाम बताइए जिन्हें हाल ही में एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार से आपका सम्मानित किया गया। तो राइट आंसर बनता है डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। तो यानी कि वर्तमान में डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? जी सतीश रेड्डी। डीआरडीओ की स्थापना आपकी 1958 में होती है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि 11 अक्टूबर को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस जो है प्रतिवर्ष आपका 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 24 जनवरी को आपका मनाया जाता है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन बनेगा कि राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो 13 फरवरी को आपका मनाया जाता है। तो यह था हमारा आज का सेशन है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के ऑफलाइन बैचेस हमारे द्वारा स्टार्ट कर दी गई है। अगर इसको आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, आ, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर पहली बार अगर आप विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। Thank you very much.